जातिगत जनगणना ही क्यों, जातिगत करदाता और जातिगत अपराध के भी आंकड़े सार्वजनिक करो ताकि पता तो चल सके कि किसका कितना योगदान है। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल हमारे देश के सबसे युवा नेता Rahul Gandhi, जो कि 50 वर्ष से ज़्यादा के हो चुके हैं, लेकिन युवा जोश है, युवा खून है और खुद तो युवा हैं। और बताया तो यहाँ तक जा रहा कि 150 साल तक यह युवा की श्रेणी में ही रहने वाले हैं। ये लगातार मांग कर रहे हैं, लगातार कह रहे हैं कि कांग्रेस की अगर सरकार अगर आती है, केंद्र की सत्ता में अगर कांग्रेस आती है तो जातिगत जनगणना करवा दी जाएगी। और ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से Bihar में हमारे तेजस्वी भैया को लवलाइटिस पकड़ लिया था और जिस लवलाइटिस के बाद जातिगत जनगणना करवाया गया, वही लवलाइटिस जो है अब राहुल भैया को पकड़ लिया है। और लगातार ये अपने भाषणों में कह रहे हैं कि जातिगत हम जनगणना करवाएंगे और उसके बाद जातिगत आरक्षण पर हम समीक्षा करेंगे। तो राहुल भैया से Positive India ये सवाल कर रहा है कि सिर्फ और सिर्फ जातिगत जनगणना ही क्यों करवानी है, जरा ये भी आप जनगणना करवा लीजिए कि कौन सा जाति का लोग कितना टैक्स दे रहा है, कौन सा जाति के लोग उस टैक्स पर पल रहा है और किस जाति में कितने अपराधी हैं, किसका कितना योगदान है, ये भी तो देश को पता चलना चाहिए कि किस जाति में कितना अपराधी है, किस जाति के कितना लोग भारत सरकार को, राज्य सरकार को टैक्स देते हैं और किस जाति के लोग जो है उस टैक्स से प्रधानमंत्री आवास योजना का, मुफ्त के राशन योजना का, उज्ज्वला योजना का, किसान निधि योजना का और बहुत सारी योजनाओं का पैसा जो है वो घर बैठे खा रहे हैं। इस बात का भी पता चलना चाहिए ताकि ये क्लियर हो जाए कि कमाए धोती वाला और खाए लंगोटी वाला, शायद हम उल्टा बोल दिए हैं, कमाए लंगोटी वाला और खाए धोती वाला। तो ये जो हिसाब किताब हो रहा है कि महज कुछ लोग टैक्स दे रहे हैं और उन टैक्स के पैसों से जो पल रहा है और जो पल रहा है वो सिर्फ और सिर्फ सुअर की तरह बाल बच्चे पैदा कर रहा है। उसके अगर देखा जाए तो 12 गो, 14 गो, 15 गो, यानी कि एक एक दर्जन बच्चे जो पैदा कर रहा है, जो कि जमीन पर मेहनत नहीं कर रहा है, पलंग पर सबसे ज्यादा मेहनत कर रहा है और कह रहा है कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी। तो पलंग पर मेहनत करने से भागीदारी थोड़े मिलेगा। अब इस बात का खुलासा होना चाहिए और भारत सरकार, तत्कालीन केंद्र सरकार को इस बात को बताना चाहिए कि कौन सा लोग Bihar को भारत सरकार को टैक्स दे रहे हैं और सबसे ज़्यादा टैक्स कौन लोग दे रहे हैं, ये लोग किस जाति से आते हैं, किस समाज से आते हैं, इन लोगों का पेशा क्या है और ये लोग कितना टैक्स देते हैं। इसके साथ ही साथ इस बात का भी खुलासा होना चाहिए कि किस जाति के लोग उस टैक्स पर पल रहे हैं। फ्री का धन जो है, जो सरकार जो है रेबड़ी की तरह बांट रही है, वो आखिर पैसा कहाँ से आ रहा है? क्योंकि केंद्र सरकार कोई अपने बाप दादा का, पूर्वजों का जमीन बेच करके तो ये फ्री का योजना चला नहीं रही है, ये किसी न किसी व्यक्ति के टैक्स का पैसा है। और एक बात जान लीजिए कि अगर आप माचिस भी अगर खरीदते हैं, अगर आप एक रुपया का माचिस भी खरीदते हैं तो आप सरकार को टैक्स दे रहे हैं। इनकम टैक्स जो पे कर रहा है सिर्फ वही सरकार को टैक्स नहीं दे रहा है। आप कुछ भी खरीदते हैं, आप एक रुपया का भी सामान खरीदते हैं तो आप सरकार को टैक्स दे रहे हैं। तो सरकार को इसका आंकड़ा भी सार्वजनिक करना चाहिए कि कौन ज़्यादा टैक्स दे रहा है, कौन उस टैक्स पे पल रहा है। और सबसे बड़ी बात कि हमारे देश में और हमारे राज्य में जो अपराध जो चरम सीमा पर जो बढ़ता चला जा रहा है, इस बात का भी खुलासा होना चाहिए कि किस जाति में कितने अपराधी है, किस जाति के कितने लोगों ने पर हत्या का, अपहरण का, लूट का, बलात्कार का मामला दर्ज है, ये आंकड़ा भी जारी होना चाहिए। और इसके साथ ही साथ ये आंकड़ा भी सार्वजनिक अब होना चाहिए कि आखिर ये लोग जो कह रहे हैं कि हम दरअसल हमारी हिस्सेदारी तो भागीदारी, इन लोगों को भी पता चल सके कि आखिर ये पैसा कहाँ से आ रहा है, कौन कमा रहा है और कौन बैठ करके खा रहा है। अगर हमारी बात से अगर आप सहमत हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।